Hello everyone, आज हम स्टडी करेंगे क्लास 8 Honeydew बुक की poem the last bargain composed by Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore का जन्म हुआ था 7 मई 1861 को कलकत्ता में। वो एक Bengali poet, writer, music composer और पेंटर थे और उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर के लिए उनके फेमस वर्क गीतांजलि के लिए 1913 में। रविंद्रनाथ टैगोर ने रविंद्र संगीत की रचना करी और इंडियन नेशनल एंथम जन गण मन की भी रचना करी और उन्होंने इसके साथ साथ बांग्लादेश का नेशनल एंथम अमार सोनार बांग्ला की भी रचना करी। Now let's start the line by line explanation of the poem The Last Bargain. Poem का टाइटल है the last bargain. Bargain का मतलब क्या होता है? What is a bargain? Bargain means give and take of something. It's like an agreement between two persons where one gives and the other takes. तो बार्गेन एक तरह का एग्रीमेंट होता है, सौदा होता है, जिसमें एक व्यक्ति देता है और दूसरा लेता है। जैसे कि हम मार्केट में भी कुछ खरीदने जाते हैं, कुछ सामान लेते हैं तो उसके बदले में हमें कुछ देना होता है। तो इस पोएम में भी एक बार्गेन है। चलिए शुरू करते हैं poem. Come and hire me, I cried while in the morning I was walking on the stone paved road. In this chapter there is a man who is jobless, seeking for a job, asks everyone to hire him. तो इस पोएम में जो एक पर्सन है वो जॉबलेस हैं, जॉब ढूंढ रहे हैं और सबसे कह रहे हैं कि आओ और मुझे हायर करो। Come and hire me, I cried. वो चिल्लाते हुए कह रहे हैं कि आओ और मुझे नौकरी दो, कोई तो मुझे नौकरी दे दो। वाइल इन द मॉर्निंग, ये मॉर्निंग का टाइम था, and I was walking on the stone paved road. अब वो जो जॉबलेस पर्सन है वो पर्सन क्या कर रहा था मॉर्निंग के टाइम में स्टोन पेव्ड रोड यानी कि कवर्ड विद स्नो, वो रोड पर पथरीली रोड थी, स्टोन्स थे और उस पर वो चल रहा था सुबह के समय। अब उसे कौन मिलता है देखते हैं। Sword in hand the king came in his chariot. अब उसे सबसे पहले किंग मिलता है। वो किंग अपने चैरियट पर आता है। चैरियट होता है a vehicle drawn by horse, जिसे हम रथ भी कहते हैं। तो वो जो किंग है, राजा है, वो अपने चैरियट पर आता है और उसके हाथ में स्वॉर्ड होती है यानी कि तलवार होती है। He held my hand. अब वो किंग उसका हाथ पकड़ लेता है उस पर्सन का, एंड सेड, और राजा क्या कहता है उसका हाथ पकड़कर, I will hire you with my power. आओ मैं तुम्हें नौकरी दूंगा, तुम्हें हायर करूंगा और उसके बदले में तुम्हें अपनी सारी पावर्स दे दूंगा। But his power counted for naught and he went away in his chariot.
अब राजा ने ऑफ़र करा पावर्स के बदले नौकरी देने के लिए, तो उसको अच्छा नहीं लगा। उसे लगा कि जो पावर है counted for naught, naught here means nothing and counted means unimportant. उसे जो पावर्स वाला ये जो बार्गेन था, राजा ने जो बार्गेन दिया था कि मैं तुम्हें नौकरी दूंगा और बदले में अपनी सारी पावर्स दूंगा, तो उसे ये बार्गेन अच्छा नहीं लगा। And he went away in his chariot. अब उसने डिक्लाइन कर दिया उस पर्सन ने, उसने कहा कि मुझे ये एग्रीमेंट नहीं करना है, तो राजा अपने चैरियट पर वापस चला जाता है। उस पर्सन ने इस एग्रीमेंट को डिक्लाइन क्यों करा, मना क्यों करा इस बार्गेन को? शायद इसलिए कि उसे लगा पावर्स तो टेम्प्रेरी होती है, एक ना एक दिन तो पावर्स ख़त्म हो जाएंगी, तब मैं क्या करूँगा। तो उसे ये बार्गेन अच्छा नहीं लगा और उसने इस बार्गेन को डिक्लाइन कर दिया। In the heat of the mid day the houses stood with shut doors. Mid day यानी कि आफ्टरनून का समय था, दोपहर का समय था, बहुत तेज़ गर्मी थी और जितने भी घर थे सब बंद थे उनके दरवाजे। I wandered along the crooked lane. Crooked होती है ट्विस्टेड या बेंट और लेन का मीन्स होता है स्ट्रीट्स। तो गलियां थी जो घुमावदार गलियां थी उनमें वो घूमता जा रहा था, इधर उधर वंडर्ड कर रहा था। वंडर्ड है मीन्स मूव एमलेसली, वो एमलेसली जॉब ढूंढने के लिए इधर उधर दौड़ रहा था। An old man came out with his bag of gold. तब कौन आता है? एक ओल्ड मैन आता है, एक बूढ़ा आदमी उसके पास आता है और उसके पास क्या होता है? बैग ऑफ गोल्ड कॉइन्स, यानी कि सोने के सिक्कों से भरा हुआ एक बैग होता है। वो उसे ऑफर करता है कि मैं तुम्हें जॉब दूंगा और बदले में मैं तुम्हें सोने के सिक्कों का बैग दूंगा। He pondered and said I will hire you with my money. वो उसे कहता है कि पॉन्डर्ड है मीन्स थॉट केयरफुली, वो कुछ सोचने लग जाता है और कहता है I will hire you with my money. वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें अपना सारा धन सोने के सिक्के दे दूंगा और तुम्हें हायर करूंगा। He weighed his coin one by one, और उसने अपने कोइन जो उसके बैग में थे उसे गिनना शुरू किया। बट I turned away, पर जो वो पर्सन था उसने उस पर ध्यान नहीं दिया। उसने कहा मुझे तुम्हारे साथ ये बार्गेन नहीं करना है और इस तरह से फिर वो जो बूढ़ा आदमी है वहाँ से चला जाता है। It was evening, the garden hedge was all aflower. ये शाम का समय था। द गार्डन हेज, हेज होता है फेंस ऑफ बुशेस, झाड़ियों की कतार थी वहाँ पर और उनमें फूल बहुत सारे लगे हुए थे। The fair maid came out and said. अब थर्ड टाइम उसे कौन मिलता है? तीसरी बार उसे एक फेयर मेड मिलती है। Fair maid means a beautiful lady, एक सुंदर सी लेडी उसे मिलती है और कहती है I will hire you with a smile. वो कहती है कि मैं तुम्हें हायर करूँगी, नौकरी दूंगी और बदले में मैं तुम्हें अपनी स्माइल दूंगी, अपनी मुस्कुराहट दूंगी। Her smile paled and melted into tears, और कुछ ही देर बाद उसकी जो स्माइल है वो पेल्ड हो जाती है और मेल्टेड इनटू टीयर्स, यानी कि वो आंसुओं में बदल जाती है। And she went back alone into the dark, और वो अंधेरे में गायब हो जाती है। अब उसे लगता है उसने इस बार्गेन को भी डिक्लाइन कर दिया। क्यों? क्योंकि उसे लगा जो खूबसूरती है वो कुछ समय के लिए ही होती है और जो स्माइल है, smile is also a temporary thing, it will change into tears one day. एक ना एक दिन तो वो जो स्माइल है वो आंसुओं में बदल जाएगी। तो उसे ये बार्गेन अच्छा नहीं लगा। अब देखो, हमने देखा कि पहले उसे एक किंग मिला, फिर एक ओल्ड मैन मिला और उसके बाद एक फेयर ब्यूटीफुल लेडी मिली। उन तीनों का ही बार्गेन उसने डिक्लाइन कर दिया। अब देखते हैं उसे कौन मिलता है। The sun glisten on the sand and the sea waves broke waywardly. The sun glisten, glisten here means shone, shine की सेकंड फॉर्म है शोन। जो सूरज है वो चमक रहा था रेत के ऊपर, समुद्र के किनारे का सीन है। अब वो जो जॉबलेस पर्सन है वो सी बीच पर पहुंचता है, समुद्र के किनारे पहुंचता है। And the sea waves broke waywardly. Waywardly होता है अनविलिंगली मूव करना। तो जो सी वेव्स है, समुद्र की जो वेव्स है, लहरें हैं, वो समुद्र के किनारे वेवर्डली ब्रोक कर रही थी, टकरा रही थी। A child sat playing with shells. वहाँ पर समुद्र के किनारे वो पर्सन किसे देखता है? एक छोटे से बच्चे को देखता है जो कि शेल्स के साथ वहाँ पर खेल रहा होता है। He raised his head and seem to know me and said. उसने अपना सिर उठाया, ऐसे लगा जैसे कि वो उस पर्सन को जानता था। I hire you with nothing. अब वो छोटा बच्चा उसे कहता है कि मैं आपको नौकरी दूंगा, I will hire you with nothing, पर बदले में देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। From henceforward that bargain struck in child's play made me a free man. Henceforward means from here onwards. अब यहाँ से क्या होता है, that bargain कि आप मेरे साथ खेलो और बदले में मेरे पास देने के लिए आपके लिए कुछ भी नहीं है। वो बार्गेन उस पर्सन को बहुत ही अच्छा लगा, made me a free man, और उसे एक फ्री मैन बन गया था। उसे ऐसे लग रहा था कि अब मैं एक फ्री मैन बन गया हूँ, बिल्कुल स्वतंत्र हो गया हूँ, मुझे किसी से कुछ भी लेना नहीं है, देना भी नहीं है, मुझे सिर्फ उस बच्चे के साथ खेलना है। तो इस पोएम में हमने देखा कि स्पीकर को सबसे पहले एक किंग मिलता है। The king comes with his sword, offers him a job on the bargain of all his powers, but the man refuses. अब उस आदमी को जो राजा मिलता है वो कहता है कि मैं तुम्हारे साथ बार्गेन करूंगा और बदले में तुम्हें अपनी सारी पावर्स दे दूंगा, बट स्पीकर उसे डिक्लाइन कर देता है, रिफ्यूज़ कर देता है। सेकंड टाइम उसको ओल्ड मैन मिलता है, एक बूढ़ा आदमी मिलता है, and he offers him gold coins for his job. वो कहता है कि मैं तुम्हें अपने सोने के सिक्के से भरा बैग दूंगा और तुम मेरे लिए जॉब करो, बट वो स्पीकर उस ऑफ़र को भी ठुकरा देता है। थर्ड टाइम उसे एक fair and a beautiful lady मिलती है जो कहती है wants to hire him on his beauty and smile. वो कहती है कि तुम मेरे लिए काम करो, बदले में मैं तुम्हें अपनी ब्यूटी और अपनी स्माइल दूंगी, बट जो स्पीकर है वो इसे भी रिफ्यूज़ कर देता है। और लास्ट बार्गेन जो होता है, फोर्थ बार्गेन में उसको एक लड़का मिलता है। The boy Who has nothing to offer him, जिसके पास उसे देने के लिए कुछ भी नहीं। अब ये जो फोर्थ बार्गेन है वो जो बॉय ऑफर करता है उसे स्पीकर को वो बहुत ही अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि उस बॉय में, उस बच्चे में एक इनोसेंस है, गुडनेस है, सिंप्लिसिटी है और उसके साथ खेलने में उसे एक सेटिस्फेक्शन सा फील होता है जो दुनिया का कोई भी धन उस सेटिस्फेक्शन को नहीं दे सकता है। So this was the complete explanation of the poem the last bargain. I hope आपको ये पोएम अच्छी लगी होगी। I will be back with a new video. Till then take care and keep learning.